पितरों के नाराज होने से घर में होती हैं ये घटनाएं, करें ये खास उपाय। यदि कोई व्यक्ति पितर को रोता हुआ देखता है तो ये बेहद अशुभ माना जाता है। यदि आपको भी ऐसे सपने आते हैं तो इसका मतलब है कि आपके पूर्वज आपसे नाराज हैं। पूर्वजों को प्रसन्न करने के लिए पितृपक्ष में पितरों के नाम से अन्न, जल, वस्त्र का जरूरतमंद और ब्राह्मणों को दान दें। पितृ क्रोधित हो तो घर में होने वाले सभी शुभ कार्य में किसी तरह का विघ्न जरूर आता है। इसके कारण क्लेश होते हैं या फिर उस काम में सफलता नहीं मिलती। पूर्वजों की कृपा पाने के लिए किसी मंदिर के प्रांगण में बरगद या पीपल का पेड़ लगाएं और नियमित रूप से उसकी पूजा करें। बार बार कोई भय सता रहा है, अचानक नींद में डर महसूस होता है तो ये पितृदोष हो सकता है। इससे मुक्ति पाना है तो पितृपक्ष में रोज शाम को घर की दक्षिण दिशा में तेल का दीपक जलाएं। ये काम साल भर भी कर सकते हैं। इससे पूर्वज प्रसन्न होते हैं। पितृदोष शांत करने के लिए जल में दूध और काले तिल मिलाकर पीपल के पेड़ को सींचना चाहिए। इससे पूर्वज खुशहाली का आशीष देते हैं। घर की दक्षिण दिशा में पूर्वजों की तस्वीरें लगाएं। प्रतिदिन उनसे अपनी गलतियों के लिए क्षमा मांगें। कहा जाता है कि इससे पितृदोष का प्रभाव कम हो जाता है।